बॉलिवड अक्ट्रिस दिपिका पादुकॉन आज़कुल अपनी हॉलिवड फिल्म ट्रिपल एक्स दे रिटर्न अफ एक्जांडर केज की शूटिंग में बिजी हैं इस दौरान खबर मिली है कि दिपिका की पहली हॉलिवड फिल्म के सेट पर एक हाथसा हुआ है इस हाथसी की तस्वीर नीना ने अपने इंस्टा अकाउंट पर शेयर की है दिपिका भी इस हाथसे सिब बहर्दुकी है असल में उनकी सहकलाकार नीना डॉबरेव स्टंट के दौरान खायल हो गई फिल्म में नीना एक टेकी का रोल निभा रही है आपको बता दें कि इस फिल्म की स्क्रिप्ट स्कॉट फ्रैजियर ने लिखी है ट्रिपल एक्स फ्रेंचाइजी की तीसरी फिल्म है इस फिल्म में दिपिका के साथ मश्हूर अबिनेतरी नीना डॉबरेव और रूबी रोस भी काम कर रही है फिल्म के निर्देशक अमरीकन डीजे कुरोसो है अभी विडियो को लाइक करें शेयर करें और अभी चानल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चट बटी निउस देखने के लिए फिर मिलेंगे मस्ता लिजार खबरों के साथ बाई बाई